हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी Collegeexam2020 के बारे में। सो फ्रेंड्स, फाइनली ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए इसे एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर लें, डाल के बटन पर क्लिक कर लें, जैसे कि Universityexam2020 से संबंधित ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ये जानते हैं कि शिक्षा मंत्री का परीक्षाओं के बारे में क्या बयान जारी किया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, हालात सुधरते ही 10 दिन में परीक्षा। ये देखिए, मानव विकास संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा है कि हालात सामान्य होते ही सरकार सबसे पहले 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं कराएगी। कोरोना के खतरे के चलते पिछले महीने कुल 83 पाठ्यक्रमों की परीक्षाएं बीच में स्थगित करनी पड़ी थी। निशंक ने कहा है, सरकार ने फैसले, सरकार ने फैसला लिया है कि इनमें से अब 29 मूल विषयों की ही परीक्षाएं कराई जाएंगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, पहले जो 83 पाठ्यक्रम थे उनमें से जो मूल विषय थे 29, उनकी ही परीक्षाएं अब कराई जाएंगी। बाकी विषयों में स्कूलों द्वारा छात्र छात्राओं के आंतरिक आकलन के आधार पर अंक प्रदान किए जाएंगे। हिंदुस्तान से विशेष बातचीत में निशंक ने कहा है कि छूटी हुई परीक्षाओं पर उच्च अधिकारियों से विचार विमर्श किया जा रहा है। प्रवेश परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षाओं, प्रवेश तिथियों से संबंधित पहलुओं को भी ध्यान में रखकर निर्णय होगा। और ये देखिए, 10 दिन पूर्व मिलेगी सूचना। सभी पक्षों को 10 दिन की पूर्व सूचना देकर छूट-, छूटी हुई 29 बोर्ड परीक्षाएं आयोजित कराएगी। जैसे ही सीबीएसई बोर्ड परीक्षाओं का रास्ता साफ होगा, वैसे ही आईसीएसई बोर्ड भी उसी के अनुरूप कदम उठाएगी। निशंक ने कहा, कहा है कि सीबीएसई के स्कूलों में कक्षा 1 से आ-, 8वीं, 9वीं, 11वीं की छूटी हुई पर-, परीक्षाओं को रद्द कर आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए, सरकार सबसे पहले हालात सामान्य होने पर सबसे पहले 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं कराने वाली है। और उसमें भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो स्टूडेंट कॉलेज की परीक्षाएं देने वाले हैं, जिनकी छूट गई हैं, उनके लिए बहुत राहत भरी खबर है कि 83 पाठ्यक्रमों की परीक्षाएं स्थगित हैं। उनमें से केवल 29 मूल विषयों की ही परीक्षाएं होंगी और बाकी को अब आपके कॉलेज के आधार पर अंक प्रदान कर दिए जाएंगे। स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि latest update आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel.